नमस्कार साथियों, आज कंटेंट से हटकर एक छोटी सी बात आपको सुना रहा हूँ। एक बार की बात है, दुनिया के सबसे बड़े उद्योगपति से किसी महिला पत्रकार ने उनका इंटरव्यू लेते हुए पूछा कि आप दुनिया के सबसे बड़े अमीर हो, करोड़ों लोग आपकी तरह अमीर बनना चाहते हैं, आपकी सफलता का राज क्या है? उस दुनिया के सबसे बड़े उद्योगपति ने एक सेकंड के लिए चुप रहे और उसके बाद अपनी चेक बुक निकाली, एक खाली चेक फाड़कर और उस महिला पत्रकार का नाम लिख के और उसे ऑफर कर दिया कि जो रकम लिखनी है लिख देना, ये लीजिए चेक। आपने कहा ना करोड़ों लोग अमीर बनना चाहते हैं, आपने कहा कि आप भी मेरी तरह अमीर बनना चाहती है, ये चेक लीजिए, अमीर बन जाइए। उसने कहा सर आप समझे नहीं, मेरा ये मतलब नहीं है, मैं ये जानना चाहती हूँ कि आपकी अमीरी का राज क्या है। उन्होंने फिर चेक उस महिला पत्रकार को ऑफर किया। महिला पत्रकार ने फिर कहा सर आप मुझे गलत समझ रहे हैं, मैं ऐसी नहीं हूँ, मैं केवल ये जानना चाह रही हूँ और हमारे व्यूअर्स को बताना चाहती हूँ कि आपकी सफलता का राज क्या है। उस उद्योगपति ने फिर कहा मैडम एक बार सोच लीजिए, ये चेक ले लीजिए। मैडम ने कहा सर आप मुझे फिर गलत समझ रहे हैं, मुझे चेक नहीं चाहिए, मुझे केवल आपकी सफलता का राज जानना है और हमारे लाखों करोड़ों व्यूअर्स को भी पता चले कि आप दुनिया के इतने बड़े उद्योगपति कैसे बने। उस उद्योगपति ने वो चेक वापस अपनी जेब में रख दिया और फिर कहा कि अभी जो आपने गलती की वो गलती मैंने अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं की, यही मेरी सफलता का सबसे बड़ा राज। यानी आज अभी एक सेकंड पहले ये चेक आप ले लेती और मन मर्जी मुताबिक उस पर रकम भर देती तो मेरी तरह दुनिया की सबसे बड़ी अमीर न्यूज़ एंकर आप बन सकती थी, लेकिन आपने अपॉर्चुनिटी को मिस कर दिया। मैंने अपनी ज़िंदगी में opportunities को कभी मिस नहीं किया। ज़िंदगी में मौके मिलते हैं, उस मौके को मैंने कभी हाथ से जाने नहीं दिया। आपने मेरे हाथ से चेक नहीं लिया, ले लेती और मन मर्जी मुताबिक रकम भर देती, दुनिया के जितने भी न्यूज़ एंकर हैं उनमें सबसे अमीर आप ही होती, लेकिन आपने ऐसा नहीं किया। और मैं, मेरी सफलता का राज यही है कि मैं ज़िंदगी में आए हुए मौक़ों को कभी छोड़ता नहीं हूँ। मैं हमारे विद्यार्थियों को बताना चाहूँगा कि।
ये जो कहानी है इंटरनेट पर बहुत वायरल ये कहानी है और कहानी बिल गेट्स के संदर्भ में आपको इंटरनेट पर वायरल मिल जाएगी। कहानी वास्तव में बिल गेट्स से रिलेटेड है या नहीं इसकी मैं पुष्टि तो नहीं करता, लेकिन इसके पीछे का मैसेज, इसके पीछे का जो संदेश है, वो संदेश से आपको बताना चाहता हूं कि जिंदगी में opportunities को मिस मत करिए। जिंदगी में सफल होना है तो अवसर को हाथ से मत जाने दीजिए। आज कोविड नाइन्टीन का ये काल बहुत लंबा हो रहा है और हमारे विद्यार्थी घर बैठे हैं, पढ़ाई का मौका है, अपॉर्चुनिटी हाथ से जा रही है। परीक्षा पास में आती है, अपन कहते हैं ना यार दस दिन बड़े मिले रहा तो पढ़ाई वेलारी, अरे दस दिन बढ़े की चार महीना बड़े मिले रहा, छह महीना बड़े मिले रहा तो ही अपे बैठा और तो बैठा रहा तो भाई चलाए जिको है माध्यमिक शिक्षा बोर्ड घरे थाने बुलाए नेत्रो तो दे लागो नहीं। आज REET री परीक्षा इकतीस हजार आदमी जिके तैयारी पेल बढ़िया की ना मैं छूटी रही, इकतीस हजार बड़े नया आवेला रहा। तो कहने रो मतलब यही है कि ये जो अवसर मिला है ना, इस अवसर को हाथ से जाने मत दीजिए, और अवसर हाथ से चला गया तो सोचिए पछताने से कुछ भी हासिल नहीं होगा। जिंदगी मौके कम देती है और धोखे ज्यादा देती है। इसलिए ये जो मौका मिला है दो चार महीने छः महीने का, जितना भी आपको टाइम मिला है, अपना ध्यान भी रखिए, सेहत का ध्यान भी रखिए, लेकिन अपनी पढ़ाई भी घर पर बैठकर करते रहिए, क्योंकि ये मौका हाथ से चला गया तो सोचिए परीक्षा आएगी और तब जब आप जागेंगे लगेगा कि यार मेरी अप्रैल महीने तक तो बढ़िया तैयारी थी और कोविड नाइन्टीन में मैंने अपने हथियार अपनी किताबें रख दी और कोई और इस बीच जो पहले तैयार नहीं था और लगातार मेहनत में रहा वो मेरे से ज़्यादा योग्य बन गया REET की परीक्षा में सफल होने के लिए, PATWAR की परीक्षा में सफल होने के लिए, अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में सफल होने के लिए। इसलिए ज़िंदगी में जो भी अवसर मिले, कभी भी अवसर मिले, उसको हाथ से जाने मत दीजिए। देखो ज़िंदगी में opportunities मिलती है, लेकिन उस opportunities को पकड़ने वाला चाहिए। तो आज जो opportunities मिली है, इस opportunities को हाथ में ले लीजिए, ग्रिप कर लीजिए। जिंदगी आपको मौका दे रही है, मौके को पकड़ लीजिए, और मौके को नहीं पकड़ोगे तो पछताने के अलावा हाथ में कुछ भी नहीं मिलेगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।